हेलो दूस्तों जैसा के देख पार है वी डवलू की पसाड है 2012 का मोडल है डीजल का रहे है और गारी जैसा के देख पार है अभी चालू है एसी मैं चालू रखाऊं जैसा के देख पार है कुलिंग टेंपरेचर देख लिए 12.5 पे आ चुका है और भी ड्रॉप हो रहा है और भी ड्रॉप होगा और भी ड्रॉप होगा लगवक साथ आट तक आएगा यह रही आउटसाइड एयर का इसमें दो फ्यूचर दिया है एक आउटसाइड एसी पे चला सकते हैं और एसी द्राइवर का है और यह रही सिंग का सिंग के बारे में तो आपको पता ही होगा साइड के अगर सिंग आप अगर चालू करते हैं तो दोनुं साइड का हीटिंग सेट कर सकते हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां से दोनुं साइड एजस कर सकते हैं अगर सिंग आफ र हो ईüneखो इस साइड से करेंगे हो honesty फैसेंजर साइट का हι एगिस सकते हैं अगर सुन को अन करते हैं और उसके नकर उसके बाद यहांसे भी एग्द्यस कर सकते हैं तो यहां का पैसेंजर साहीड ही अपे उन रखते हैं और यहांसे एड्चेस कर सकते हैं तो सिंग का बटन ओफ हो जाता है जैसा कि आप देख पार है यहां से आप नहीं कर सकते हैं से ओनली ड्राइवर को ही यह दिया है कि आप सिंग अधर चालू कर सकते हैं तो यहां से एजस्मेंट कर सकते हैं दूनू साइट का टेंपरेचर तो यह प्रॉपर चल्ड क्या ज़्य मौक्त के यह डोड स्पीड का है जैसा कर देख बुस्पले में कि का दोपे रखतह ऊँ और ही टर हाई कर रहा हूं सिंगा करके हीटर हाई कर रहा हूं और हीटिंग टेमपरेचर देखता हूं बढ़ दाए क्या नहीं है तो जैसा के देख पार है 44 तक पहुंच चुक है हीटिंग टेमपरेचर इसका सभी सिस्टम प्रोपर चल रहे जैसा के मैंने आपको दिखाया और मैं एक चीज आपको बत दिखा रहा हूं कि यह वाला बटन जैसा के देख पा रहा है यह और यह बटन काय का बटन दिया है यह आप कॉमेंट करके मुझे बताए यह बटन और यह बटन चालू करने पर क्या होता है और काय का बटन है बस इतना कॉमेंट करके आप मुझे जरूर बताए इधर मैक्स का रिय 24 का दिया है प्रोपर चल्ड है मैं आफ कर देता हूं तो जैसा कि मैंने आपको दिखा है इसका सभी सिस्टम प्रोपर चल्ड है तो हेलो दूस्तों आप मेरे चैनल में अगर नए है तो प्लीज लाइट कोमेंट सस्क्राइब करना ना बूले और इस तरीके के वीडियो से बाई बाई टेक कियर अल्ला हाफीज